हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे Ideal Dev Classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका विषय सामाजिक विज्ञान लेके आए हैं, जो कक्षा आठवीं की है। इसमें आपको हम आज अध्याय दो, ब्रिटिश प्रशासन नीतियाँ और प्रभाव के बारे में बताएँगे। इसके पहले हमने आपको अध्याय एक बताए थे। अध्याय एक में क्या था? भारत में ब्रिटिश सत्ता की स्थापना और विस्तार के बारे में बताए थे। और ये जो बुकें बनाई गई राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा बनाई गई बुकें हैं और इसके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उन्हीं को, जो मेन मेन क्वेश्चन है उन्हीं को यहाँ पे बताया गया है। तो बच्चों, आज हम आपको अध्याय दो अध्याय दो में क्या है, ब्रिटिश प्रशासन नीतियाँ और प्रभाव, इसके बारे में आपको पढ़ाएँगे या यहाँ बताएँगे। और यहाँ पे हमने नोट करके भी उसके जो क्वेश्चन है उनके आंसर हमने यहाँ पे नोट कर दिए हैं। आप चाहें तो अपनी जो एटग्रेड बुक है उसमें लिख सकते हैं। बच्चों, जो पार्ट दो है अपना ब्रिटिश प्रशासन नीतियाँ और प्रभाव, इसमें जो मुख्य चीज़ें हैं जो है दोहरा शासन प्रबंध से क्या आशय है इसके बारे में पढ़ेंगे। रेगुलेटिंग एक्ट और पिट इंडिया एक्ट के प्रमुख प्रावधान क्या हैं इसके बारे में पढ़ेंगे। स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था क्या थी इसके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हमारी जो बुक दी हुई है, इस बुक में पहला प्रश्न जो दिया है अध्याय दो का, वो पहला प्रश्न है, दोहरा शासन प्रबंध से क्या आशय है? दोहरा शासन प्रबंध से क्या आशय है? तो इस का ये आप देख सकते हैं, इसे पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ क्रमांक सत्रह पर उत्तर खोज सकते हैं और उससे देख के भी लिख सकते हैं। यदि आप वहाँ से नहीं लिख रहे हैं तो आप हमने जो ये वीडियो बनाया है इस वीडियो के माध्यम से देख के लिख सकते हैं। आपका जो आंसर है बिल्कुल सटीक आंसर दिया गया है। इसका उत्तर क्या है देखिए, दोहरा शासन प्रबंधन से क्या आशय है, इसका उत्तर है बक्सर युद्ध के पश्चात। जब बक्सर युद्ध हुआ उसके पश्चात यानी उसके बाद बंगाल में दोहरा शासन की शुरुआत होती है। दोहरा शासन की शुरुआत कब से हो रही है? बक्सर युद्ध के पश्चात बंगाल में दोहरा शासन की शुरुआत होती है। इस शासन प्रबंध के तहत जो ये शासन प्रबंध किया गया, इसके तहत दीवानी के अधिकार कंपनी के पास थे। दीवानी के अधिकार किसके पास थे? कंपनी के पास थे, लेकिन उत्तरदायित्व नहीं। जो बंगाल की कंपनी थी उसके पास क्या थे? दीवानी तो थी, दीवानी के अधिकार तो थे, लेकिन उत्तरदायित्व नहीं। वहीं निजामत, निजामत का अर्थ होता है इसको अर्थात शासन करना, निजामत यानी शासन करना होता है। तो वही निजामत और फौजदारी का कार्य बंगाल के नवाब के पास रहा, लेकिन इसे लागू करने की शक्ति नहीं थी। ये किसके तहत बताया गया? दोहरा शासन प्रबंध जो बनाया गया था उसमें ये बातें आई। पहली बात, कब दोहरा शासन हुआ? बक्सर युद्ध के पश्चात बंगाल में दोहरा शासन की शुरुआत होती है। इस शासन प्रबंध के तहत दीवानी के अधिकार कंपनी के पास थे, लेकिन उत्तरदायित्व नहीं। वहीं निजामत और फौजदारी का कार्य बंगाल के नवाब के पास रहा, लेकिन इसे लागू करने की शक्ति नहीं। तो इस प्रकार से प्रश्न एक का उत्तर हुआ। आप ऐसे चाहें तो लिख सकते हैं अपनी एटग्रेड की बुक में। नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट दूसरा प्रश्न दिया है, क्या दिया है दूसरा प्रश्न को देखते हैं। दोहरी शासन व्यवस्था से बंगाल की जनता पर क्या प्रभाव पड़ा? जो दोहरी शासन व्यवस्था बनाई गई उसका जो बंगाल की जनता थी उस पर क्या प्रभाव पड़ा? तो इसका भी उत्तर आप पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ क्रमांक सत्रह पर खोज सकते हैं और लिख भी सकते हैं। यदि वहाँ से नहीं लिख रहे हैं तो आप हमारी इस वीडियो के माध्यम से लिख सकते हैं और समझ सकते हैं। दोहरी शासन उत्तर कैसे लिखेंगे, उत्तर लिखने का एक तरीका भी मालूम होना चाहिए आपको। तो जो आपको पूछा उसका यहाँ पे लिख दो, दोहरी शासन व्यवस्था से निम्नलिखित प्रभाव पड़े। तो एक लाइन में क्या लिख दी हमने, दोहरी शासन व्यवस्था से निम्नलिखित प्रभाव पड़े। नंबर एक, बंगाल की कृषि बहुत हद तक नष्ट हो गई। जो बंगाल में जो कृषि कार्य है या जो वहाँ पे कृषि थी वो बहुत हद तक यानी कि अत्यधिक नष्ट हो गई। दूसरा कारण बताएं, दूसरा कारण क्या है, उद्योग और व्यापार में भी गिरावट देखी गई। जो वहाँ के उद्योग हैं और व्यापार हैं वहाँ पे, कहाँ पे, बंगाल में, तो वहाँ के उद्योग और व्यापार में भी गिरावट देखी गई। किस कारण देखी गई? दोहरी शासन व्यवस्था के कारण देखी गई। तीसरा पॉइंट बताया गया, जनता की दरिद्रता में बढ़ोतरी में और बढ़ोतरी हुई। जनता जो है वहाँ की जनता की दरिद्रता में क्या हुआ, अत्यधिक बढ़ोतरी हुई। किसके कारण हुई? दोहरी शासन व्यवस्था के कारण हुई। इन सभी का परिणाम यह हुआ कि कंपनी को दोहरे शासन कुप्रथा 1972 में समाप्त करना पड़ा। इन जितने भी तीन हम कारण तो हमने तीन बताए, लेकिन बहुत से और कारण हैं जो आप बुक में देख सकते हैं, यहाँ स्थान कम होने की वजह से नहीं लिख पाए। तो इन सभी जो परिणाम थे, इन परिणाम से यह हुआ कि कंपनी के दोहरे शासन व्यवस्था शासन कुप्रथा जो है सत्रह सौ बहत्तर में समाप्त करना पड़ा। इस प्रकार एक दोहरे शासन की कुप्रथा बंद हो गई। कब हुई बंद? सत्रह सौ बहत्तर में। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर कौन सा कंप्लीट हुआ? ये दूसरा प्रश्न कंप्लीट हुआ। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर तीन क्या है? प्रश्न नंबर तीन, रेगुलेटिंग एक्ट के प्रमुख उद्देश्य क्या थे? प्रश्न क्या है? रेगुलेटिंग एक्ट के प्रमुख उद्देश्य क्या थे? आप चाहें तो इसे पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ क्रमांक 18 पर उत्तर को देख सकते हैं, खोज सकते हैं और लिख सकते हैं।
देखिए इसका हमने उत्तर क्या बताया है, इसका उत्तर इसका उत्तर लिखेंगे हम। रेगुलेटिंग एक्ट के प्रमुख उद्देश्य निम्नलिखित हैं। रेगुलेटिंग एक्ट के प्रमुख उद्देश्य निम्नलिखित हैं। पहला उद्देश्य क्या हो गया? कंपनी के संगठन के दोषों को दूर करना। जो कंपनी थी उसके संगठन के दोषों को दूर करना किसका? रेगुलेटिंग एक्ट के उद्देश्य थे। दूसरा उद्देश्य क्या था? भारत में कंपनी के शासन के दोषों का निराकरण करना। भारत में जो कंपनी है के शासन के दोषों का निराकरण करना। पहला क्या बताया हमने? कंपनी के संगठन के दोषों को दूर करना। दूसरा क्या बताया? भारत में कंपनी के शासन के दोषों का निराकरण करना। इसके बाद तीसरा, कंपनी के कर्मचारियों के द्वारा किए जाने वाले भ्रष्टाचार पर लगाम लगाना। ये किसके प्रमुख उद्देश्य हो गए? रेगुलेटरी एक्ट जो बनाया गया था उसके प्रमुख उद्देश्य थे। और उद्देश्य हैं इसके, लेकिन हमने यहाँ पे आपको तीन ही उद्देश्य बताए हैं जो प्रमुख रूप से हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, रेगुलेटिंग एक्ट में क्या-क्या प्रावधान किए गए थे? क्या है प्रश्न? रेगुलेटिंग एक्ट में क्या-क्या प्रावधान किए गए थे? इस प्रश्न को आप अपनी पाठ्यपुस्तक सामाजिक विज्ञान के प्रश्न क्रमांक 18 में खोज सकते हैं और लिख भी सकते हैं, लेकिन इसका आंसर हमने यहाँ पे बता दिए हैं। प्रश्न क्या है? रेगुलेटिंग एक्ट में क्या-क्या प्रावधान किए गए? उसका उत्तर होगा रेगुलेटिंग एक्ट में निम्नलिखित प्रावधान किए गए थे। नंबर एक क्या है? बंगाल के गवर्नर को, बंगाल के गवर्नर को बम्बई तथा मद्रास का भी गवर्नर जनरल बना दिया गया। रेगुलेटरी एक्ट में जो प्रावधान किए गए उसमें क्या पहला प्रावधान क्या हुआ? जो बंगाल के गवर्नर थे को बम्बई, बंगाल के गवर्नर को बम्बई और मद्रास का भी गवर्नर जनरल बना दिया गया। नंबर एक। नंबर दो क्या है? कलकत्ता में 1774 में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। किसके माध्यम से? रेगुलेट एक्ट में क्या क्या प्रावधान थे? तो उसमें दूसरा प्रावधान में क्या आ गया? कलकत्ता में 1774 में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। तीसरा देखिए, तीसरा कारण क्या बताए, प्रावधान क्या है? कंपनी के अधिकारियों को व्यक्तिगत व्यापार और उपहार लेने से रोक दिया गया। कंपनी के अधिकारियों को व्यक्तिगत व्यापार व उपहार लेने से रोक दिया गया। इस प्रकार ये आपका प्रश्न नंबर चार था, जो रेगुलेटरी एक्ट के क्या क्या प्रभाव थे ये हमने आपको बताया। इस प्रकार से तीन प्रभाव बताए हैं, आप अपनी कॉपी में नोट कर सकते हैं। यदि जिन बच्चों को हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो हमारे चे-, चैनल में जाके ideal Dev classes सर्च करेंगे, यूट्यूब में जाके Ideal Dev Classes सर्च करेंगे, उसको सब्सक्राइब करेंगे और आइकन बटन दबा के उसको ऑल कर देंगे तो उन्हें नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहेंगे।
ठीक है बच्चों, देखिए अब आगे अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? प्रश्न नंबर पाँच। प्रश्न नंबर पाँच है, पीट का इंडिया एक्ट किस उद्देश्य से बनाया गया? प्रश्न क्या है? पीट का इंडिया एक्ट किस उद्देश्य से बनाया गया? इसे भी आप पाठ्यपुस्तक के पृष्ठ क्रमांक उन्नीस में खोज सकते हैं। तो इसको देखिए, इसका हमने उत्तर क्या बताया आपको? पीट का का इंडिया एक्ट बनाने के पीछे निम्नलिखित उद्देश्य थे। पहला उद्देश्य सत्रह के रेगुलेटिंग एक्ट में व्यापक दोषों को दूर करना। पहला उद्देश्य क्या हुआ? सत्रह के रेगुलेटिंग एक्ट में व्यापक दोषों को दूर करना। दूसरा कारण क्या बताया इसका? दूसरा उद्देश्य क्या बताया? कंपनी में भारतीय क्षेत्रों में, कंपनी के भारतीय क्षेत्रों में प्रशासन को कुशल तथा उत्तरदायित्वपूर्ण बनाना। दूसरा उद्देश्य क्या हुआ पीट का पीट का इंडिया एक्ट का? यह हुआ कि कंपनी के भारतीय क्षेत्रों में, कंपनी के भारतीय क्षेत्रों में प्रशासन को कुशल तथा उत्तरदायित्वपूर्ण बनाना। तीसरा उद्देश्य क्या था? भारत में स्थित कंपनी के कार्य क्षेत्र और कार्य प्रणाली को नियंत्रित करना। इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर कौन सा समाप्त हुआ? प्रश्न नंबर पाँच यहाँ पर समाप्त हुआ। नेक्स्ट इसके बाद का प्रश्न देखते हैं। प्रश्न पाँच है। प्रश्न पाँच क्या है? कॉर्नवालिस द्वारा स्थापित सिविल सर्विस व्यवस्था की प्रमुख बातें क्या थीं? लिखिए। प्रश्न क्या है? कॉर्नवालिस द्वारा स्थापित सिविल सर्विस व्यवस्था की प्रमुख बातें क्या थीं? इसको भी आप पाठ्यपुस्तक के पृष्ठ क्रमांक 20 में देख सकते हैं, इसके उत्तर खोज सकते हैं और वहाँ से देख के लिख सकते हैं। यदि आपको खोजना नहीं है तो आप हमारे इस वीडियो के माध्यम से भी देख के इन प्रश्नों के उत्तर लिख सकते हैं। ठीक है, क्या है पहला इसका? कॉर्नवालिस द्वारा स्थापित सिविल सर्विस व्यवस्था की प्रमुख बातें निम्नलिखित थीं। नंबर एक, कॉर्नवालिस ने न्यायिक व कार्यपाली कार्यों में विभाजन किया। कॉर्नवालिस ने क्या किया? न्यायिक और कार्यपाली कार्यों में विभाजन किया। नंबर दो क्या है? उसने सिविल व राजस्व कोर्ट की श्रृंखला स्थापित की। और नंबर तीन है, कंपनियों के अधिकारियों के वेतन में बढ़ोतरी की ताकि वे भ्रष्टाचार में लिप्त न हो हो इन्हीं सब सुधारों को सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में एकत्र कर कॉर्नवालिस संहिता का नाम दिया गया। इस प्रकार से ये प्रश्न नंबर छः यहाँ पे आपका समाप्त होता है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर सात है। नम, प्रश्न नंबर सात क्या है? ब्रिटिश आर्थिक नीतियों का भारतीय समाज पर क्या प्रभाव पड़ा लिखिए। ब्रिटिश आर्थिक नीतियों का, जो ब्रिटिश की आर्थिक नीति थी उसका भारतीय समाज पर क्या प्रभाव पड़ा लिखिए। तो इसका उत्तर है, उत्तर कैसे लिखते हैं ये भी ध्यान रखिए। जो प्रश्न पूछा है उसी का पहले उत्तर लिखिए। ब्रिटिश आर्थिक नीतियों का भारतीय समाज पर निम्नलिखित प्रभाव पड़े।
तो कौन से प्रभाव पड़े देखिए, पहला प्रभाव हमने क्या बता दिए, इसका पहला प्रभाव है किसानों की आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा खराब हो गई। वह वे दो वक्त की रोटी के लिए, वह वे दो वक्त की रोटी के लिए तरस गए, जिसका दुष्परिणाम भूखमरी के रूप में सामने आया। देखो, ब्रिटिश आर्थिक नीति का भारतीय समाज पर क्या प्रभाव पड़ा, तो हमने पहला प्रभाव क्या बताया, जो भारत के किसान हैं, भारत के किसानों की जो आर्थिक स्थिति है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। इतनी ख़राब हुई कि उन्हें दो वक्त की रोटी भी नसीब नहीं हो रही थी, वो रोटी के लिए तरस रहे थे, जिसका दुष्परिणाम क्या हुआ कि भूखमरी के रूप में सामने आया। दूसरा देखिए, ऋणग्रस्तता में बढ़ोतरी देखी गई। ऋणग्रस्तता यानी कि कर्ज लेते गए लोग, कर्जा जो है ऋण है, ऋणग्रस्तता ऋण बढ़ते गया। तो इसमें क्या हुआ, ब्रिटिश आर्थिक नीतियों की भारतीय समाज पर निम्नलिखित प्रभाव पड़े, तो ऋणग्रस्तता में बढ़ोतरी देखी गई। तीसरा, ब्रिटिश आर्थिक नीतियों ने परंपरा भारतीय कुटीर उद्योगों को नष्ट कर दिया। इस प्रकार से हमने अभी क्या बताया, तीन प्रभाव बताए। इस प्रकार से प्रश्न आपका प्रश्न नंबर सात यहाँ पे समाप्त होता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर आठ। प्रश्न नंबर आठ क्या है, स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था से क्या आशा है। प्रश्न आठ क्या है, स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था से क्या आशा है, इसका किसानों पर क्या प्रभाव पड़ा। प्रश्न था स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था से क्या आशा है, इसका किसानों पर क्या प्रभाव पड़ा। इसको भी आप पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ क्रमांक इक्कीस में खोज सकते हैं और लिख सकते हैं। देखिए इसका उत्तर हमने क्या बताया, उन्नीस सौ तिरानवे में कॉर्नवालिस ने कंपनी की आय बढ़ाने और उसमें स्थिरता लाने के लिए बंगाल, उड़ीसा व बिहार में इसे लागू किया। स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था से क्या आशा है, तो इसका आंसर देखिए क्या बनेगा। सत्रह सौ तिरानवे में, सत्रह सौ तिरानवे कॉर्नवालिस ने कंपनी की आय बढ़ाने के लिए, कंपनी की आय बढ़ाने और उसे स्थिरता लाने के लिए बंगाल, उड़ीसा व बिहार में इसे लागू किया गया। किसे? स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था को। इस व्यवस्था से जमींदारों को भूस्वामी मान लिया गया तथा भूमि पर उनका वंशानुगत अधिकार हो गया। प्रभाव क्या पड़े? किसानों को इस व्यवस्था से लाभ की प्राप्ति की अपेक्षा हानि अधिक हुई, लगान का बोझ बढ़ा। लगान का बोझ क्या हो गया, बढ़ गया। इस, देखो स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था से क्या हुआ, प्रभाव क्या पड़ा किसानों को, जो स्थायी व्यवस्था थी उससे लाभ की प्राप्ति की अपेक्षा क्या होने लगा, हानि होने लगी अधिक, और उन पे क्या हो गया, लगान का बोझ बढ़ गया।
इस प्रकार से ये स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था क्या का आशय और उसका प्रभाव बताया हमने। अब इसका नेक्स्ट प्रश्न आता है प्रश्न नंबर सात, सॉरी प्रश्न नंबर नौ। प्रश्न नंबर नौ में क्या कह रहा है, परिवहन एवं दूरसंचार व्यवस्था से ब्रिटिश सरकार को क्या लाभ हुए? परिवहन एवं दूरसंचार व्यवस्था से ब्रिटिश सरकार को निम्नलिखित लाभ हुए। इस व्यवस्था के कारण भारत को ब्रिटिश वस्तुओं का बाजार और ब्रिटिश उद्योगों के लिए कच्चे माल को प्राप्त करने में आसानी हुई। दूसरा, सैनिक सामग्री व सैनिकों को कम समय में एक स्थान से दूसरे स्थान भेजना तीव्रगामी हो गया। और दूरसंचार में आप बता सकते हैं कि जो सूचना है आदान प्रदान करने में इसमें क्या होगी, सुविधाएँ हो गई। कम समय में यहाँ की जानकारी वहाँ पहुँचा देते थे दूरसंचार के माध्यम से। अब इसका नेक्स्ट प्रश्न आता है प्रश्न नंबर दस। प्रश्न नंबर दस है, ब्रिटिश सरकार द्वारा यूरोपीय साहित्य और ज्ञान विज्ञान शिक्षण के लिए क्या-क्या प्रबंध किए गए थे? आप चाहें तो इसे पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ क्रमांक चौबीस में उत्तर खोज सकते हैं और लिख सकते हैं। तो फिर से देखिए प्रश्न क्या है, ब्रिटिश सरकार द्वारा यूरोपीय साहित्य यूरोपीय साहित्य और ज्ञान विज्ञान शिक्षण के लिए क्या-क्या प्रबंध किए गए थे? तो इसका उत्तर क्या हो गया, ब्रिटिश सरकार द्वारा यूरोपीय साहित्य और ज्ञान विज्ञान के लिए निम्नलिखित प्रबंध किए गए थे। नंबर एक, अंग्रेजों द्वारा खोले गए स्कूलों में शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी को बनाया गया। जो यूरोपीय साहित्य है उसके प्रबंध के निम्नलिखित प्रबंध थे। पहला प्रबंध क्या हुआ, अंग्रेजों द्वारा खोले गए स्कूलों में शिक्षा का माध्यम क्या बनाया गया, अंग्रेजी बनाया गया। दूसरा, कलकत्ता, बम्बई और मद्रास के विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई। कलकत्ता, बम्बई और मद्रास में विश्वविद्यालयों की क्या की गई, स्थापना की गई। तीसरा, कंपनी की नौकरियों में अंग्रेजी शिक्षा प्राप्त भारतीयों को निम्न पदों पर रोजगार के अवसर प्रदान किए गए। इस प्रकार से प्रश्न दस था, ब्रिटिश सरकार द्वारा यूरोपीय साहित्य और ज्ञान विज्ञान शिक्षण के लिए क्या-क्या प्रबंध किए गए थे। तो ये इस प्रकार से जो आपके एटग्रेड बुक है, एटग्रेड बुक के माध्यम से जो अध्याय दो में दस प्रश्न बनाए थे, वो दस प्रश्नों को आपको हमने समझाए। और यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको और बता देते हैं हम, जैसे पिट इंडिया एक्ट किसे कहते हैं। पिट इंडिया एक्ट भारत में स्थित कंपनी के कार्य क्षेत्र, भारत में स्थित कंपनी के कार्य क्षेत्र तथा कार्य प्रणाली आदि पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विलियम पिट ने सन सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में एक कानून पारित कराया, जिसको पिट इंडिया एक्ट कहा जाता है। आपको प्रश्न पूछता है कि पिट इंडिया एक्ट किसे कहा जाता है, तो आप आंसर दे सकते हैं, भारत स्थित कंपनी के कार्य क्षेत्र तथा कार्य प्रणाली आदि पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विलियम पिट ने सन सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में एक कानून पारित कराया, जिनको पिट इंडिया एक्ट कहा जाता है।
उसके बाद हम कॉर्नवालिस एक और चीज़ बता रहे हैं आपको, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने न्याय व्यवस्था में जितने सुधार किए उन्हें एकत्र कर सन सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में कॉर्नवालिस संहिता का नाम दिया गया। यह शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांत पर आधारित है। तो इस प्रकार बच्चों आज हमने आपको क्या बताया, सामाजिक विज्ञान के एटग्रेड बुक की अध्याय दो ब्रिटिश प्रशासन और नीतियाँ और उसके प्रभाव बताए। इसके बाद के नेक्स्ट आने वाले वीडियो में हम आपको अध्याय तीन बताएंगे। अध्याय तीन में क्या रहेगा, ब्रिटिश शासन के विरुद्ध संघर्ष। तो हम इसको नेक्स्ट आने वाले वीडियो में बताएंगे। आप यदि आपको हमारा वीडियो या हमारा वीडियो पसंद आता आया तो आप इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। ठीक है बच्चों।